लो बच्चों, let's see the question. A flat coil of 500 turns each of area 50 centimeter square rotates in a uniform magnetic field of 0.14 weber per meter square at an angular speed of 150 radian per second. Okay, तो ये हमारे किसके अंदर का चल रहा है, एक फ्लैट कॉइल का चल रहा है जो कि अंदर मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट कर रही है। The coil has a resistance of 5 ohm. Coil का resistance कितना है, 5 ohm है, no problem. The induced EMF is applied to an external resistance of 10 ohm. बाहर का resistance कितना है, 10 ohm. Calculate the peak current through the resistance. Let's see the key concept of this question. Key concept of this question is बेटा कि आपसे पूछा क्या पीक करंट, तो according to Ohm's law, Ohm's law आपने पढ़ा है, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग करंट पीक पे तब जाएगा जब पोटेंशियल डिफरेंस कहाँ जाएगा, पीक पर जाएगा, क्योंकि ये दोनों आपस में कैसे होते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, नो प्रॉब्लम। और जो induced e.m.f होता है किसमें, induced EMF in the coil है ना, that is given by E is equals to N A B omega, क्योंकि कॉस, क्योंकि ये कैसा मैक्सिमम लिया जाएगा तो कॉस फाई कितना, कॉस थीटा कितना हो जाएगा, जीरो, तो ये हो जाएगा maximum E naught is equals to N A B omega. तो अगर हम induced e.m.f की बात करें तो induced e.m.f हम निकाल सकते हैं। So induced EMF of coil, तो ई नॉट आ जाएगा हमारा कितना, एन कितना है 500 टर्न्स, एरिया कितना हमारा इसका 50 centimetre square, that means we can say 50 into 10 to the power minus 4। B कितना है magnetic field, magnetic field is what 0.14 tesla. Okay, और बी के बाद एंगुलर वेलोसिटी आपको दे रखी है 150 डायरेक्टली है ना, ओमेगा हमें गिवन है कितना 150। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो E naught will be equals to the 500, ये 5, ये 5, ये कितना हो जाएगा 2500 और 10 उसका into ten to the power minus four into zero point one four into one fifty, तो एक जीरो ये, थ्री जीरो ये और ये माइनस फोर कैंसिल आउट हो जाएगा। ई नॉट हमारा बचेगा कितना 25 into zero point one four into fifteen. Okay, तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे वी विल गेट, ये हमारा हो जाएगा कितना 52.5 ऑफ वोल्ट्स। तो ये हमारा आ गया induced e.m.f. ओके, अब according to the question, question, question के अकॉर्डिंग क्या है बेटा, this EMF is applied, across external resistance. Okay, तो हम एक सर्किट बना दे रहे हैं, ये एक resistance है, ये कितने कितने ओम का है, एक्सटर्नल resistance कितने ओम का था, 10 ओम का। Okay, it is of 10 ohm. और ये, ये हमारा जनरेटर, यहाँ पे हमें क्या मिल गया, कितना पोटेंशियल डिफरेंस मिल गया, ये हमें मिला है 52.5 वोल्ट्स। लेकिन आपको पता है कॉइल का एक इंटरनल resistance भी था, वो इंटरनल resistance कितना था, इट वाज 5 ओम। तो अब वो पूछ रहा है सर्किट से मैक्सिमम करंट कितना होगा, तो सर्किट का resistance कितना हो गया आपको दिख रहा है, resistance ऑफ द सर्किट हो जाएगा R is equals to ten plus five, दोनों सीरीज में तो आर इक्वल्स टू हो जाएगा 15 ओम। ओके, तो करंट सर्किट में क्या आ जाएगा, करंट इज इक्वल्स टू हो जाएगा ई अपॉन आर, और ये पीक हो जाएगा, अगर ये भी क्या ले लो, पीक ले लो तो I naught is equals to E naught is what, 52.5, R is 15। तो अगर आप इसका डिवाइड करेंगे तो you will get fifteen three ज़ा forty five, seventy five and three, तो 3.5 of ampere. This is the peak value of the current in the external circuit. I hope you have understood it well. Best of luck.